Hello everyone, welcome to PES and this is Varun Mahajan. तो चलिए देख लेते हैं हमारा Daily Current Affairs, ठीक है। चलिए 16 अगस्त का रहेगा। यहाँ पे हम पहले देखते हैं कि, अ, कच्चा, अ, थीवू आइलैंड के बारे में। अब ये कच्चा थीवू आइलैंड है कहाँ? ये आ गया हमारा इंडिया, ये आ गया यहाँ पे आपका श्रीलंका, ठीक है। थोड़ा मैप ऊपर नीचे हो जाए उसके लिए सॉरी। तो यहाँ पे बीच में आ गया आपका कच्चा थीवू आइलैंड, ठीक है। तो इस आइलैंड की जो है वो बात की जा रही है। आपको पता है अभी, अ, नो कॉन्फिडेंस मोशन जो है उसकी डिबेट हमें देखने को मिलती है कहाँ पे, अ, पार्लियामेंट में। तो बेसिकली उसी समय इस चीज़ के बारे में, इस आइलैंड के बारे में जो है वो जिक्र किया गया, जिस आइलैंड का नाम क्या है, कच्चा थीवू आइलैंड। तो ये आइलैंड जो है वो न्यूज़ में आ गया। बस इसकी लोकेशन जानना इंपॉर्टेंट थी जो कि मैंने आपको बता दी, ठीक है। बाकी, अ, वही चीज़ मैंने बता दी, आइलैंड न्यूज़ में था क्यों, क्योंकि नरेंद्र मोदी हमारे प्राइम मिनिस्टर जी के द्वारा पार्लियामेंट में जब डिबेट चल रही थी नो कॉन्फिडेंस मोशन को लेकर, उस समय इसके बारे में जिक्र किया गया था। और आपको ये चीज़ पता है कि, अ, ये जो हमारा होता है फेमस है किस चीज़ के लिए, बेसिकली हिस्टोरिकल, अ, बैकग्राउंड अगर इसकी देखी जाए तो इसकी हिस्ट्री अगर पास जो है वो देखा जाए तो हम ये बोलेंगे कि ये पर्टिकुलर, अ, आइलैंड जो था इसको, अ, एडमिनिस्टर किया जाता था ब्रिटिश रूल के द्वारा। फिर हम बात करते हैं यहाँ पे अभी भी, अ, डिस्प्यूट्स वगैरह जो हैं फिशिंग राइट्स के रिगार्डिंग जो है वो देखने को मिलते ही हैं, ठीक है। तो ये थोड़ा सा एक आर्टिकल था जो कि आपके लिए इंपॉर्टेंट बन सकता है। नेक्स्ट आर्टिकल देख लेते हैं एन सी ई आर टी के बारे में। तो अभी एन सी ई आर टी जो है, अ, इसकी 19 मेंबर, अ, कमेटी जो है वो बेसिकली, अ, बनाई गई है, जिसको हम ये बोलेंगे कि किसने लेड किया है, एम सी पंत जो है उनके द्वारा इस 19 मेंबर कमेटी को जो है वो, अ, लेड किया गया है, ठीक है। तो इस कमेटी को बनाने के पीछे, या फिर आप बोल सकते हैं 19 मेंबर कमेटी को बनाने के पीछे क्या कारण है, तो हम यहाँ पे यही चीज़ बोलेंगे कि, अ, जो हमारी टेक्स्ट बुक्स हैं उनको बेसिकली रिवाइज़ करना है, उनके सिलेबस को रिवाइज़ करना है। जैसे कि क्लास 3 से क्लास 12 तक सिलेबस जो है वो रिवाइज़ किया जाएगा और बिल्कुल किस लाइन में लाया जाएगा, नेशनल करिकुलम, अ, फ्रेमवर्क की लाइन में बिल्कुल लाया जाएगा। और ये जो बेसिकली, अ, कमेटी है इसमें जो मेंबर्स हैं, पैनल जो है कौन-कौन है इसमें, अ, मैथ से कुछ एक्सपर्ट्स हैं, जैसे कि policy, sports, arts, administration, economics, इन सबसे एक्सपर्ट्स जो हैं इस कमेटी में जो है वो इंक्लूडेड हैं, ठीक है। तो ये भी आप हल्का सा इसके बारे में आइडिया रखो। नेक्स्ट आर्टिकल देख लेते हैं, दिल्ली की बात करते हैं। अब दिल्ली भी रिसेंटली जो है वो न्यूज़ में क्यों रहा, क्योंकि दिल्ली यूटी जो है न्यूज़ में थी, क्यों? क्योंकि यहाँ पे, अ, मोबाइल फ़ोन जो है उसको बैन करने की जो है वो बात की गई है। यानी कि अब मोबाइल फ़ोन्स हमें, अ, स्कूल्स वगैरह जो है वहाँ पे देखने को नहीं मिलेंगे, स्टूडेंट्स जो है अब मोबाइल फ़ोन्स का जो है वो यूज़ नहीं करेंगे, इस चीज़ के ऊपर बैन लगा दिया गया है दिल्ली यूटी के द्वारा। अब इससे क्या होगा, बच्चे जो है अपनी स्टडीज़ के ऊपर जो है फोकस करें, अपने भविष्य को जो है वो, आ, मतलब भविष्य को जो है अपने, आ, एक प्रॉपर एक दिशा दें, ठीक है। तो उनकी जो, आ, मतलब कि ये नहीं, उनकी कंसंट्रेशन जो है वो डिस्ट्रैक्ट नहीं होनी चाहिए। तो डिस्ट्रैक्शन को अवॉइड करने के लिए बेसिकली ये दिल्ली यूटी के द्वारा जो है वो स्टेप उठाया गया है। इससे क्या होगा, बच्चे की एक ओवरऑल डेवलपमेंट होगी, ठीक है।
नेक्स्ट आर्टिकल देख लेते हैं पुलिस मेडल्स के बारे में। तो अभी आ, हमारे जो प्रधानमंत्री हैं और सॉरी प्रेसिडेंट जो हैं उनके द्वारा ये मेडल्स वगैरह जो हैं वो दिए गए हैं। तो हम ये बोलेंगे 954 पुलिस पर्सनल जो हैं उनको इस अवार्ड से सम्मानित किया गया पुलिस मेडल से। तो अभी आपको पता है इंडिपेंडेंस डे था हमारा 2023, तो इसमें इनको जो है वो मेडल्स जो है वो दिए गए हैं। जैसे कि हम बात करें एक सीआरपीएफ पर्सनल जो है उनको अवार्ड दिया गया है जो कि प्रेसिडेंट पुली, पुलिस मेडल फॉर गैलेंटरी, ठीक है, तो ये इनको दिया गया। बाकी 229 जो पुलिस पर्सनल्स हैं उनको भी दिया गया, जैसे कि police medal for gallantry 82 personnel जो है उनको दिया गया है president police medal for distinguish service, और 642 पर्सनल जो है उनको दिया गया है police medal for meritorious services, ठीक है। नेक्स्ट देख लेते हैं इंडिपेंडेंस डे की बात करते हैं। तो आपको पता है इस बार हमारा सेवेंटी सेवन्थ जो है इंडिपेंडेंस डे था। अब यहाँ पे एक होता है आपका सेवेंटी सिक्स, एक होता है जी आपका सेवेंटी सेवन्थ, ठीक है। अब यहाँ पे अगर मैं बात करूँ डे कौन सा था हमारे इंडिपेंडेंस का, सेवेंटी सेवन्थ, यानी कि यहाँ से 1947 वाला एक दिन काउंट हुआ, 1948 का 15 अगस्त काउंट हुआ, 1949 का 15 अगस्त काउंट हुआ, 1950 का 15 अगस्त काउंट हुआ, ऐसे करके मतलब क्या बोल सकते हो नाइन सेवेंटी सेवन बनते हैं, यानी कि सेवेंटी सेवन्थ डे बनता है हमारा इंडिपेंडेंट का। और सेवेंटी सिक्स किस सेंस में बनता है, जैसे कि 1947 से 1948 ये बना आपका वन, 1948 से 49 बना आपका दो साल, यानी कि एनिवर्सरी देखी जाएगी। तो उस बेस में हमारा ये कितने आए थे, सेवेंटी सिक्स इंडिपेंडेंस डे बोला जाता है, ठीक है। तो उसके बारे में आपको डिफरेंस पता होना चाहिए। इंपॉर्टेंट इसमें यही है कि जो थीम है इसकी, जो उसकी थीम है, थीम क्या रही 2023 में, नेशन फर्स्ट ऑलवेज फर्स्ट, ये इसकी थीम रही। और सेलिब्रेट आपको पता ही है हम इसको सेलिब्रेट कब करते हैं, 15 अगस्त को, ठीक है। 15 अगस्त में सेलिब्रेट किया जाता है इंडिपेंडेंस डे, ये आपको पता ही, बताने की ज़रूरत ही नहीं है, ठीक है। तो बाकी ये सब बता दिया हमने। अच्छा नेक्स्ट देखो, विराट कोहली जी के बारे में बात करते हैं। यहाँ पे आपको पता है विराट कोहली हमारे इंडियन क्रिकेटर हैं, तो इंस्टाग्राम में हाईएस्ट पेड सेलिब्रिटी बन चुके हैं एशिया के। तो Asia's highest paid Instagram celebrity इनको बना दिया गया। और ये लिस्ट को पब्लिश किसने किया है, हॉपर Q H Q dot com, ठीक है। तो बाकी देख लो कुछ अलग सा नाम है, तो इनके द्वारा ये लिस्ट जो है वो पब्लिश की गई है। और बाकी इस लिस्ट में यही चीज़ बताया गया है कि एशिया के सबसे हाईएस्ट पेड इंस्टाग्राम ये सेलिब्रिटी बन जाते हैं। नेक्स्ट आर्टिकल देख लेते हैं, ए हेल्प प्रोग्राम की बात करते हैं। इस प्रोग्राम को गुजरात में जो है वो लॉन्च किया गया है। लॉन्च किसके द्वारा किया गया, union minister for animal husbandry and dairying के द्वारा। और इस प्रोग्राम को जो लॉन्च किया गया किसके अंडर, ये हम बोलेंगे कि पशुदान जागृति अभियान, इसके अंडर इस प्रोग्राम को लॉन्च किया गया है। बाकी हम बात करें इस प्रोग्राम में किया क्या जाएगा, यही कि वुमेन जो है उनको ट्रेनिंग वगैरह दी जाएगी ताकि वुमेन जो अपनी कंट्रीब्यूशन दिखा सके एनिमल्स में, यानी कि उनमें डिजीज़ कंट्रोल, एनिमल को टैगिंग प्रॉपर होनी चाहिए, ठीक है, लाइव स्टॉक इंश्योरेंस, ये सारी चीज़ों में वुमेन की कंट्रीब्यूशन जो है वो होगी, उसके लिए इनको ट्रेन किया जाएगा। नेक्स्ट देख लेते हैं O P O D O P initiative, one district one product initiative. Basically ये नाम से पता चल रहा है कि वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट, यानी कि एक डिस्ट्रिक्ट का एक प्रोडक्ट, उसको प्रमोट किया जा रहा है। तो इसके पीछे main aim, main agenda, main goal क्या रहेगा, यही एक प्लेटफॉर्म प्रोवाइड किया जाएगा रूरल एरियाज़ की वुमेंस एंटरप्रेन्योर्स को, ताकि वो क्या कर सके, अपने स्किल्स जो है उनको शोकेस कर सके, क्राफ्टमैनशिप को शोकेस कर सके अपनी वर्ल्ड को, ठीक है, कि वो अपने स्किल्स को, क्राफ्टमैनशिप जो है वो शोकेस करेंगे वर्ल्ड को, जिससे कि एक प्लेटफॉर्म बोल सकते हो आप ये, ठीक है। तो ये भी हल्का सा इसके बारे में भी आइडिया रखो। नेक्स्ट आर्टिकल हमारा जकार्ता के बारे में। अब आपको पता है इंडोनेशिया जो है इसकी कैपिटल सिटी है जकार्ता। तो मोस्ट पोल्यूटेड सिटी हमारी वर्ल्ड की इसको डिक्लेयर किया गया है जकार्ता को। तो ये बेसिकली किसके द्वारा बताया गया, आई क्यू एयर, यानी कि एयर क्वालिटी मॉनिटरिंग एक फर्म है, इसके द्वारा ये चीज़ बताई गई है। और ये बोला गया कि वहाँ पे पार्टिकुलेट मैटर 2.5 जो है वो रिकॉर्ड किया गया है, ठीक है। तो इसके कारण हम बोल सकते हैं कि वहाँ पे अच्छे खासे जो है वो पोल्यूटेड सिटी इसको बोला गया वर्ल्ड की। और इस पार्टिकुलेट मैटर 2.5 से रेस्पिरेटरी प्रॉब्लम्स भी देखने को मिलती हैं, ठीक है। तो ये था हमारा आज का important current affairs video. I think आपको अच्छी लगी, लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कर दो और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब करो। Thank you.